मुख्यमंत्री Ashok Gaholt सोमवार को सांचौर के दौरे पर रहे, जहां उन्होंने डेडवा गांव में टिड्डियों से हुए नुकसान का जायजा लिया। साथ ही किसानों से यहां पर मुलाकात भी की। उन्होंने किसानों को टिड्डियों से हुए नुकसान का गिरदावरी करवाकर जल्द मुआवजा देने का आश्वासन दिया। साथ ही कहा कि जिले के 1,40,000 किसानों को फसल खराबे का क्लेम दे दिया गया है। और इसी बीच कई संगठनों और किसानों ने मुख्यमंत्री को ज्ञापन भी सौंपा। दौरे के दौरान मुख्यमंत्री ने सभी किसानों से फसलों का बीमा कराने की भी अपील की।
आज सांचौर में राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gaholt का आगमन हुआ। किसानों की बुरी तरह से फसल चौपट हो चुकी है टिड्डियों के हमले से। किसानों को आशा ही नहीं, पूर्ण रूप से विश्वास भी था कि किसानों को लेकर मुख्यमंत्री जी कुछ विशेष पैकेज की घोषणा करेंगे। हमारे साथ सांचौर के कुछ किसान मौजूद है, उनसे बात करेंगे, क्या उनकी राय है, फसलों से कहां तक उनकी फसलें बर्बाद हुई है, उनको लेकर उनसे राय करेंगे। जी आप बताइए, आपका क्या राय है?
इन्होंने ये घोषणा कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अपने बीमा करवाओ, बीमा करवाने के बाद में 50% से ऊपर नुकसान होगा तो उसको क्लेम मिलेगा, नहीं तो इसको रात आपदा राहत कोष में लेना चाहिए।
हम तो मुख्यमंत्री से ये चाहते थे कि हमारा कुछ लेके आएगा तोहफा, लेकिन कुछ हमारे किसानों की बहुत हालत खराब है। हमने 2-2 लाख रुपए कर्ज लेके हमने जीरा बोया है।
रात को लेके ये है कि हम उम्मीद थी कि साहब आए थे यहाँ पे सीएम साहब, लेकिन कोई हमारा इधर नुकसान बहुत हुआ है, कोई उसका नहीं सुनवाई नहीं किया आज दिन तक। लेकिन अभी हम लोग आशा यही लेके बैठे हैं कि कुछ बोले, लेकिन कुछ भी बोल।
सर मैंने पूरा ब्याज से लाके काम किया था, लेकिन पैदावार मैंने सोचा था अच्छी मिलेगी, लेकिन ये तो टीडीओ ने हमारा खेत बर्बाद कर दिया।
हमारे टिड्डियों ने इस तरह नुकसान किया है कि कुछ 95% फसल नष्ट हो गई है। आज ब्याज से पैसे लाए हैं लोगों के पास, आज फीस भरने के लिए भी पैसे नहीं है। इन्होंने ब्याज से पैसे लाए और आज ऐसी कंडीशन हो गई है, कुदरत ने ऐसा कहर बरसाया है कि वो भी ऐसा कहर बरसाया है कि ऐसी टाइम सीजन को काटा है टिड्डियों ने कि न तो हम कुछ दूसरी सीजन इसको उगा सकते हैं और न कुछ कर सकते हैं। ऐसा ऐसी आज किसान की रीढ़ की हड्डी तोड़ दी है कि किसान खड़ा होना बहुत मुश्किल हो गया है। आज सीएम साहब से बड़ी उम्मीदें थी, आज किसान बहुत दुखी है। इन किसान की सुनने वाली सरकार अब सुने तो बहुत अच्छी बात है। अब बीमा करवा रहे हैं लोग और बीमा की भी अगर डेट आगे बढ़ाए तो बीमा भी करवाएंगे, क्योंकि ई मित्र पे इतना बीमा नहीं हो पा रहा है। ये आज बड़ी बहुत तकलीफ है, आज बहुत बड़ी परेशानी है किसान के साथ। आज किसान बहुत बड़ा दुखी है। आज इन सरकार को सोचना है कि इस किसान की कुछ कुछ मदद करें।
ये थे सांचौर के किसान जो अपनी पीड़ा बयां कर रहे थे। सांचौर ही नहीं, सांचौर के आसपास के क्षेत्र की बात कही जाए तो ठीक इसी प्रकार टिड्डियों ने हमला करके सारी फसलें चौपट कर दी है। उनको आर्थिक रूप से भारी नुकसान उठाना पड़ा है। कैमरामैन भीखाराम के साथ पुखराज बिश्नोई, A1TV, सांचौर।